हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं You Like Electronics. और दोस्तों यहाँ पे जो आप बॉक्स देख सकते हो ये काफ़ी बड़ा है और इस बॉक्स के अंदर क्या है आपको थंबनेल देखकर पता चल गया होगा, तो आपको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आइए इस बॉक्स को मैं फटाफट से खोल लेता हूँ। तो यहाँ पे एक बॉक्स खोलने के बाद इसके अंदर एक और बॉक्स है, तो आइए इसको मैं निकाल लेता हूँ। और यहाँ पे बॉक्स आपको खुले हुए मिल रहे होंगे क्योंकि इसको मैंने ऑलरेडी खोलकर चेक कर लिया है कि जो मैंने प्रोडक्ट को ऑर्डर किया था प्रॉपर मेरे पास पहुँचा है कि नहीं, इसलिए आपको ये डब्बा खुला हुआ मिल रहा है। बाकी यहाँ पे ये गत्ता है सेफ्टी के लिए और यहाँ पे इसके क्रेडिट मेमो कार्ड इसमें मिल जाते हैं। स्पीकर का जो प्राइस है, रियल प्राइस ग्यारह सौ अड़तालीस रुपया इकतीस पैसा है। बाकी कुछ जीएसटी लगाकर यहाँ पे जो है ये फ्री डिलीवर करता है, तो यहाँ पे लगभग तेरह सौ पचपन रुपया का ये मुझे सबवूफर पड़ा है। यहाँ पे आप देखकर समझ गए होंगे कि ये किस चीज़ का बॉक्स है। तो मैंने स्वीटन का सबवूफर मंगवाया है जो कि चार ओम दो सौ वाट पीक पावर है। बहुत वीडियो में आपने ये सबवूफर देखा होगा, ये वाला मैं यही सबवूफर यूज करता था। तो बहुत लोग का ऐसा कमेंट आता था कि ये सबवूफर मैं कहाँ से लूँ, इसका बाय लिंक मुझे चाहिए। तो मैं दोस्तों आपको रियल बात बताऊं तो मेरे पास एक बेस ट्यूब आया था, तो बेस ट्यूब का बोर्ड जो है बिल्कुल ख़राब हो गया था, तो उसी से मैंने इस सबवूफर का निकाला है और इसी को मैं यूज कर रहा हूँ। कोई नॉन ब्रांड ही था, कोई ब्रांड का नहीं था, एक्सप्लोड करके लिखा हुआ है जो कि सोनी को कॉपी करके यहाँ पे डिजाइन किया गया था। लेकिन वो नॉन ब्रांड होने के बावजूद भी ये जो सबवूफर है इतना पंचिंग के साथ बेस देता है जो आप लोग वीडियो में देखते होंगे। मैं इससे बहुत ही खुश हूँ क्योंकि इसका जो पंचिंग है और इसका परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छा है नॉन ब्रांड होने के बावजूद भी। यहाँ पे इसका मैग्नेट साइज और यहाँ पे जो सराउंड स्पाइडर का जो क्वालिटी है काफ़ी हैवी है और काफ़ी पंचिंग बेसिस में बनाता है, जैसे कि आप लोग वीडियो में देखते ही होंगे। पिछले वीडियो भी मैंने आपको दिखाया था, तो उसी को देखते हुए ये तो मैं आपको ये लिंक नहीं दे पाऊंगा और ये भी नहीं बता पाऊंगा कि आप इसको कहां से परचेस कर सकते हो। तो उसी को देखते हुए मैंने यहाँ पे स्वीडन का सबवूफर ऑर्डर किया है जो कि मिड रेंज में आता है। ऐसा नहीं है कि मतलब सबवूफर सिर्फ स्वीडन का ही क्यों लिया मैंने, तो बहुत लोग क्या होता है कि बजट के अंदर में लेना चाहते हैं। और यहाँ पे रहा सबवूफर, मैंने इसको ऑलरेडी निकाल कर चेक कर लिया था। देखिए ये रहा सबवूफर जो कि आठ इंच का है, मैं आपको इंच से माप कर बता देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे ये आठ इंच का सबवूफर है और इसमें मैग्नेट साइज मैं आपको बता देता हूँ। मैग्नेट साइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, चार इंच आप इसको मैग्नेट साइज बोल सकते हो। और यहाँ पे इसकी थिकनेस की बात करूँ तो यहाँ पे भी मैं आपको दिखा दूँ, थिकनेस एक इंची आप इसको मान सकते हो। थोड़ा इसके डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं। टीएस पैरामीटर और स्पेसिफिकेशन आपको डिटेल्स में मिल जाएंगे या स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। स्वीटन की वेबसाइट पर अगर आप जाएंगे तो सारा डिटेल्स आपको वहाँ पे मिल जाएगा, आपको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। और बाकी इसके बैक साइड में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार का ये रेड कलर का कॉम्बिनेशन दिया गया है। और यहाँ पे बैक साइड में लिखा हुआ है स्वीटन कोलकाता और ये सब वूफर सीरीज है, चार ओम बीस वाट पीक पावर है। और इसका नॉर्मल जो है सौ वाट से लेकर दो सौ वाट तक आप इस पे यूज कर सकते हो एम्पलीफायर। और बाकी यहाँ पे इसका सराउंड बाकी और इसका जो स्पाइडर है यहाँ पे काफ़ी अच्छा दिया गया है। और यहाँ पे कुछ इस टाइप के जो इसमें डिजाइन दिए गए हैं, तो इससे ये बेनिफिट होता है कि जब इसमें बेस होगा और ये स्पाइडर ऊपर नीचे करेगा तब यहाँ पे जो है एकदम स्मूथनेस जो बेस होता है सो यहाँ से निकल कर आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं जाली टाइप का यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे भी एक होल दिया गया है ताकि ये जो ऊपर नीचे पंचिंग करेगा तो यहाँ से एयर को पास करने में काफ़ी हेल्प करेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे नॉर्मली ये टर्मिनल मिल जाता है। तो आइए हम यहाँ पे कंप्लीट वायरिंग करके इसका बेस हम चेक करते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस सब वूफर को स्पीकर के साथ और लो फ्रिक्वेंसी का जो ये बोर्ड होता है उसके साथ मैंने कनेक्ट कर रखा है और यहाँ पे सॉन्ग प्ले हो रहा है। तो आइए यहाँ पे हम साउंड को बढ़ाते हैं और चेक करते हैं। तो यहाँ पे मैं साउंड को बढ़ाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको बेस के साथ जो कुछ एक्स्ट्रा साउंड सुनाई दे रहा होगा ये बिना इनक्लोजर में है, इसलिए आपको कुछ एक्स्ट्रा साउंड सुनाई दे रहा होगा। और मैं कुछ ज़्यादा साउंड में इसको बजा रहा हूँ और इनक्लोजर में होगा तो कुछ एक्स्ट्रा साउंड नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है इसके अंदर में वो साउंड छिप जाएगा और सिर्फ आपको बेस फील आएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे जो ये सबवूफर है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है और बेस क्वालिटी भी मिला जुला कर ठीक ही दे रहा है, क्योंकि इसका पीक पावर 200 वाट है और मिनिमम इसका 100 वाट है, लेकिन मैंने मिनिमम 100 वाट से ही इसको ऑपरेट किया है। लगभग ये 200 वाट का जो एम्पलीफायर होगा, जैसे बहत्तर चौरानवे का ब्रिज मोड होता है, उससे अगर आप इसको रन कराते हो तो ये काफ़ी अच्छा और बेस इसमें आएगा। तो यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग ही 100 वाट से इसको किया है। ये ज़्यादातर पीक 200 वाट तक ही जाएगा, जो कि यहाँ पे मेंशन किया गया है। 200 वाट पीक पावर है इसका, तो 200 वाट तक आप इसका जो पावर है इससे ले सकते हो। दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।